संजा लीला बंसाली की बहू प्रतिशिक फिल्म पदमावती पर सेंसर बोर्ड और निर्माताओं के बीच कतित समझोते की खबरों के बाद कंडी सना ने देश बर में फिल्म रिलीस के खिलाब आंदोलन और बीजेपी को सपक सिगाने की दम्की दिये शुकरवार को सेंसर बोर्ड पर आरोप लगाते वे सना ने कहा सेंसर चीफ प्रसुन जोसी को अटा देना चाहिए पूरी फिल्म पर सवाल उठाते वे पूशा कि अब तक फिल्म बनाने वाले संजा लिला बंसाली जेल से भार कैसे है कंडी सेना के निता सुदेव सिंगोगामेडी ने जोर परता के उलेक पर नाराज़गी जताई कहा जोर इसलिए किया गया था क्योंकि माता पदमी नी नहीं चाहती थी कि खिलजी उनके मर्श स्रीज को भी हात लगा सके अगर जान देनी होती तो वो जैर पिकर भी दे सकती थी उनका ये बलिदान महान था पदमावती के फंडिंग पर सवाल उठाते हैं कंडी सेना ने कहा कि फिल्म उस दोरान बनी जब देश पर में नोट बंदी लगू की गई थी हमारे पास नोट बंदी के दोर में 4,000 रुपे भी नहीं थे और इनको फिल्म के लिए कहां से करोडों के फंडिंग बिल गई सरकार इसकी भी जाज करा है कंडी सेना ने इस बात पर भी सवाल उठाएगी अब तक जब फिल्म को सरकार ने अनुमती नहीं दी और नाई संसर बोर्ण ने अनुमती दी तो फिर को संजलीला बंसाली पर देश दुरों का केस दर्द नहीं हुआ कंडी सेना ने संजलीला बंसाली पर हिंदू संस्कृति को बेचने का अरोप लगाया केंदरी खेल राज्य मंतरी इंडेशनल स्टूटर राज्य वर्धन सिंह राठोर के अब तक इस्तिफा ना देने पर भी सवाल उठाए का राज्य वर्धन माता पदमिनी के राज्य से आते हैं फिर भी उन्होंने अब तक इस्तिफा क्यों नहीं दिया कंडी सेना ने पदमावती को रिलीज करने को लेकर बीजेपी को भी दमकी दी कहा आगे चलकर रायस्तान में तीन उप्चुनाव है बीजेपी की वदा खिलावी का हम जवाब दे सकते हैं हम बीजेपी को वोट से बंचिट भी कर सकते हैं 28 दिसंबर को पदमावती को लेकर भी बैटक में फिल्म पदमावती पर लिए फैसले पर कंडी सेना ने कहा कि प्रसुन जोसी को बरखास कर दिया जाना चाहिए केंद्रिय सूजना और परसान मंतरी इसमरती इरानी का भी विरोध किया और अधिक खबरों के लिए जुड़े रही हमारे साथ हमारे यूटूब चैनल और हमारी वेबसाइट www.janpahari.com पर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजी